हालो एवरिबड़ी, आज हम लोग बनाएंगे क्रिस्पी मेथी वड़ा वाव, नाम सुनके ही मूँ में पानी आ गया ये सबसे बेस्ट मेथी का रेसिपी है और बहुत इजी है बनाने के लिए इसके लिए हम लोग लेंगे एक कप पोहा जो मैंने 20 मिनिट पानी में भिगा के रखा था उसमें हम लोग डालेंगे एक कप कटा हुआ धनिया और उसको बहुत फाइनली चॉप करके लेना है हम लोग को उसमें हम लोग एक मिर्ची, अद्रक, लसन और जीरा का पेस्ट डालेंगे और फिर उसमें डालेंगे लंबा कटा हुआ प्याज या फिर अनियन ताकि वो लंबा ही कट होना चाहिए ताकि वो बैटर को उसके वज़े से एक सपोर्ट मिलेगा और फिर इसमें हम लोग डालेंगे मसाले तो मैंने बहुत बेसिक मसाले यूज किया आपको चाहिए थोड़े फ्लेवर के लिए आप बाकी मसाले भी आड़ कर सकते हैं मैंने आड़ किया है हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला, जीरा पाउडर और धनिया पाउडर और ये पाचो आड़ किया है और उसके बाद अब चाहट मसाला भी आड़ कर सकते हैं उससे एक खटा फ्लेवर, मतब खटा मीठा फ्लेवर भी आ जाएगा और फिर हम लोग को सॉल्ट तो भूलना है ही नहीं, नमक अपने स्वात के अनुसार आपको डालना है और फिर मेरा फेवरेड इंग्रीडियन जो है भूना हुआ तिल, ये सबसे बेस्ट और एक क्रंच देता है उसको, तो मैंने वो भी डाला है उसमें, ये ऑप्शनल है, आपको डालना होगा तो, और फिर हम लोग हम लोग का हीरो इंग्रीडियन डालेंगे, जो है मेथी, मेथी को बहुत बहुत फाइनली चॉप करके लेना है, ताकि वो बीच बीच में टेस्ट ना आए करके, फिर ये मिक्सचर बहुत अच्छे से हम लोग को मिक्स करके लेना है, ताकि एक पूरा फॉर्मनेस और एक फॉर्मनेस आ जाए उसमें, फिर 20 मिनिट इसको रखना है, उसके बाद हम इसमें एड़ करेंगे एक कब बेसन, नॉर्मली बिना पानी डाले हम लोग इसको मिक्स करके लेंगे, उसके बाद अगर आपको ये बहुत ड्राय लग रहा है, तो आप थोड़ा थोड़ा पानी एड़ करके जाना, क्योंकि मेथी है, धनिया है, कान्दा है, इसका सब का प अच्छे से घरम करना है, फिर इसमें वड़ा शालो फ्राय करना है, मीडियम फ्लेम पे, ताकि आप इसको अच्छे से दोनों साइड से क्रिस्पी कुक कर सको, पर मेक शुर कि तेल आपका घरम ना, और आल्मोस्ट बीस मिनिट में आपका क्रिस्पी मेथी वड़ा तायार ह जो एक किड्स फ्रेंडरी लेसिपी भी है और अब कभी भी बना सकते हैं